नमस्कार दोस्तों, आज के क्विक मेडी इन्फो में आप सभी का स्वागत है। आज बारी है Rybelsus Tablet की। Rybelsus Tablet के बारे में आज हम जानेंगे कि ये एग्जैक्टली क्या होती है, कैसे काम करती है, इसके एडवांटेजेस, इसके यूजेस, उसी के साथ साथ इसके साइड इफेक्ट्स के बारे में भी आज हम जानेंगे। आइए जानते हैं सबसे पहले Rybelsus Tablet क्या होती है। तो Rybelsus tablet G L P one agonist यानी कि glucagon like peptide diabetes group से आती है। इसमें semaglutide as an active ingredient होता है और ये अलग-अलग पावर या फिर कहें अलग-अलग स्ट्रेंथ में भी अवेलेबल है मार्केट में। Rybelsus 3 mg के नाम से, Rybelsus 7 mg के नाम से और Rybelsus 14 mg के नाम से भी ये अवेलेबल है। अब आइए जानते हैं कि कैसे काम करती है। तो दिन के सबसे पहले भोजन के 30 मिनट पहले या फिर कहें खाली पेट ही हमें इसको लेना होता है। ये हमारी बॉडी को इंसुलिन प्रोड्यूस करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प करती है। उसी के साथ-साथ हमारी भूख को भी ये कम करती है। ये हमारा वेट लॉस करने में भी काफ़ी ज़्यादा मददगार रहती है दोस्तों। अब आइए बात करते हैं इसके एडवांटेजेस के बारे में। बात करें अगर एडवांटेजेस की तो दोस्तों ये टाइप 2 diabetes को ट्रीट करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रहती है। उसी के साथ साथ किडनी डैमेज से भी ये हमें बचाती है, आई डैमेज से भी हमें बचा करके रखती है, नर्व प्रॉब्लम्स, अलग-अलग नर्व प्रॉब्लम से भी ये हमें बचा के रखती है और हार्ट स्ट्रोक के रिस्क को भी काफ़ी ज़्यादा कम करती है ये। अब आइए बात करते हैं इसके यूजेस के बारे में। बात करें अगर Rybelsus के यूजेस के बारे में तो दोस्तों इसको लेने के लिए एक एडवाइस है कि इसको फिक्स टाइम पे ही लेना चाहिए। उसी के साथ साथ इसको जब भी लें तो कंप्लीट टैबलेट एक बार में लेना होगा, एक साथ इनगल्फ करना होगा, क्योंकि इसको अगर आप तोड़ेंगे या फिर इसको क्रश करेंगे तो इसकी जो आउटर लेयर है वो कहीं ना कहीं ख़राब होगी, जो कि इसके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पॉर्टेंट होती है। इसकी जो लेयर होती है वही इस दवाई की सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट पार्ट है। अगर इसको आप तोड़ते हैं या फिर इसको ब्रेक करते हैं तो कहीं ना कहीं इसकी एफिकेसी पे बहुत ज़्यादा फ़र्क पड़ेगा। अब आइए बात करते हैं दोस्तों इसके साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में। क्योंकि अभी ये न्यू ड्रग है मार्केट में तो इसके नोन साइड इफ़ेक्ट्स जो है दोस्तों वो बहुत कम है। फिर भी कुछ ड्रग के साथ इसके सीवियर साइड इफेक्ट्स शो करती हैं, जैसे कि बिक्लोमेथासोन, उसी के साथ साथ बीटामेथासोन जो कि एक तरह का स्टेरॉइड होता है, क्लोरथियाडोन जो कि बीपी के पेशेंट्स को नॉर्मली चलती है दवाइयाँ, citalopram normally nerve related patients को चलती है ये। तो इन दवाइयों के साथ साथ Rybelsus को कभी ना लेना। उसी के साथ साथ कुछ कॉमन साइड इफेक्ट्स जो कि फिजिकली आप देख सकते हैं वो है vomiting, diarrhoea, constipation, headache, UTI का इश्यूज और गैस्ट्रोएसोफेगल रिफ्लक्स का issues, thyroid T cell tumours और रीनल इनसफिशियंसी। तो ये कुछ इसके कॉमन साइड इफेक्ट्स हैं। फिलहाल के इस वीडियो में इतना ही दोस्तों। अगर आपका कोई सवाल है तो नीचे का कमेंट बॉक्स पूरा पूरा आपका ही है, जो चाहे वो पूछिए। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद।